दोस्तों, मैं आज आप लोगों के बीच में एक छोटा सा टॉपिक जो है वाइंडिंग, मैं वाइंडिंग बताने जा रहा हूँ। वाइंडिंग में वाइंडिंग में दो प्रकार के वाइंडिंग होते हैं, ड्रम वाइंडिंग, कोपे वाइंडिंग और इसी को फ्रैक्शन भी बोलते हैं। ये रेगुलेशन सतहत्तर में आता है। ये ड्रम जो हम चार प्रकार के ड्रम बनाए हैं, ये जो बना हुआ है ये रोप है, ये ड्रम है और ये आपका केक है जिसको डोली हम लोग बोलते हैं। ये नेट लगा हुआ डोली है, ये खाली डोली है, बिना नेट वाला है। <clears throat> दोस्तों, इस ड्रम का जो पेरीमीटर होता है डेढ़ सौ एम एम से दो सौ एम एम के बीच में होता है। और ये आपका देख रहे हैं, ये ड्रम जो है, ये ड्रम के साथ में जो जुड़ा हुआ है, ये रोप और केक दोनों बैलेंस में बैलेंसिंग करने के लिए दिया गया है। ये चार तरह का है, ये चारों का मैं एक एक करके नीचे बताता हूँ। एक नंबर में जो है ए नंबर टेल रस्सा सहित संतुलित सिलेंडर ड्रम है। दूसरा जो है टेल रस्सा सहित संतुलित सिलेंडर ड्रम है। दूसरा है bio cylinder conical drum, conical है, ये देखिए कोनिकल, दोनों में कोनिकल है। ये मैं गलत बना दिया था, ये कोनिकल है, कोनिकल टाइप का। और ड्रम जो उचलन, उचलन मतलब वाइंडिंग, ये वाइंडिंग आरम, ठीक है। डी नंबर में बाई सिलेंडर कोनिकल ड्रम है। अब मैं आप लोगों के बीच में नोट करके बता देना चाहता हूँ कि ये जो है भारत की खानों में टेल रोप की पद्धति प्रचलित है, टेल रोप की। और ये रेगुलेशन नंबर सतहत्तर के अनुसार के अनुसार जब हम लोग न्यू वाइंडिंग ओपनिंग किया जाता है तो ओनर, एजेंट और मैनेजर साठ दिनों के अंदर सीम और रीम, सीम का मतलब होता है chief inspector of mine, regional inspector of mines को सूचना करेगा। ये जब हम नया कोई जब वाइंडिंग हम शुरू करेंगे, ये जैसे वाइंडिंग का काम शुरू करेंगे तो हमारा ये सूचना करना है किनको, तो सीम और रिम को, चीफ इंस्पेक्टर ऑफ माइंस और रीजनल इंस्पेक्टर ऑफ माइंस को कितने दिनों में, साठ दिनों में <coughs> सूचना करेंगे। तो अब इसके बाद जो आता है हमारा कोपे वाइंडिंग फ्रैक्शन, जो हम कोपे वाइंडिंग बता रहे थे दो प्रकार का, तो पहला ड्रम वाइंडिंग जो है ये ड्रम के सिस्टम से हमने ड्रम का जो बताया, ये ड्रम का जो पेरीमीटर होता है, परिधि जिसको बोलते हैं, ये परिमाप जो होता है, सॉरी परिमाप, तो परिमाप इसका जो होता है, ये जो परिमाप का मतलब ये होता है, परिमाप, ये साइड साइड किनारा जो है हम लोग परिमाप मापते हैं किसी भी चीज़ का, तो पेरीमीटर जो लेते हैं उसका डेढ़ सौ एम एम से दो सौ एम एम का बीच में होता है सारे ड्रम का। ये दो मैं कोनिकल बनाया और ये आपका टेल रो, टेल रस्सा सहित संतुलित सिलेंडर बनाया। अब आगे जो है <coughs> कोपे WINDING या फ्रिक्शन, फ्रिक्शन जो घर्षण कहते हैं इसको, ये फ्रिक्शन का मतलब घर्षण होता है कोपे WINDING. आप बोलेंगे कि कोपे WINDING नाम क्यों पड़ा, तो कोपे WINDING नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इसका जो आविष्कार करने वाला जो था ना, वो कोपे नाम का अभियंता था। अभियंता का मतलब होता है इंजीनियर, कोपे अभियंता का मतलब होता है इंजीनियर। और इसका जो है आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट जो है कोपे WINDING का, जो ये आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट जो है एक सौ पचासी डिग्री से 230 डिग्री के बीच में होता है ये। तो ये इसका जो है, इसमें भी कोपे WINDING दो तरह का होता है, अंडरग्राउंड WINDING वाइंडर होता है और एक टावर माउंटेड कोपे वाइंडर होता है, जो ये टावर टाइप का बना हुआ है। ये देखिए ड्राइविंग पुली है, डिफेक्ट डिफ्लेक्टिंग पुली है, हेड गियर पुली है ये, और इसी को हम ड्राइविंग पुली ऑन ग्राउंड बोलते हैं। ये <coughs> आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, इस इस सब जो ज़्यादा डीप में यूज़ किया जाता है और इसमें FLEET ANGLE का कोई काम नहीं होता है। ये जो हम लोग, हम जो बता रहे हैं इसमें, तो इसमें FLEET ANGLE का काम नहीं होता है। FLEET ANGLE वाला में देखिए आगे मैं बताऊंगा। यहाँ देखिए ये आपका कोपे वाइंडर, वाइंडर है। कोपे वाइंडर में क्या होता है, इसमें देखिए लगा हुआ है आपका ड्राइविंग पुली लगा हुआ है और डिफ्लेक्टिंग पुली भी लगा हुआ है। ये देखिए डिफ्लेक्टिंग पुली भी लगा हुआ है और मोटर, मोटर कंट्रोलर भी है दोनों, दोनों में। देखिए ये टावर है, ये हमारा केक है। और आपका ये देखिए ये जो है रोप है, यहाँ से रोप, ये रोप है, इसको रोप बोलते हैं। और ये भी आपका देखिए ये रोप है, ये रोप है, ये हमारा अंडरग्राउंड है, ये हमारा अंडरग्राउंड है, ये हमारा अंडरग्राउंड है, ये हमारा टावर, मतलब ये हमारा चानक, हम एक तरह से अपने भाषा में, लोकल भाषा में, जो माइनिंग के भाषा में लोग बोलते थे चानक, तो ये चानक है, ये टावर माउंटेन जिसको बोलते हैं या कोपे वाइंडर बोलते हैं। तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि इसमें कोपे वाइंडर नाम जो है एक बढ़िया चीज़ है जो एग्ज़ाम में आने लायक पूछे, कोपे वाइंडर का आविष्कार कि ये कोपे WINDING का नाम क्यों नाम रखा गया, तो ये कोपे नाम का एक अभियंता था जो इंजीनियर था, अभियंता या इंजीनियर, इंग्लिश में इंजीनियर और हिंदी में अभियंता बोलते हैं। तो ये आर्क ऑफ कॉन्टैक्ट एक सौ पचासी डिग्री से 230 डिग्री इसका जो आर्क बनता है।
अब आप लोगों के बीच में मैं बताना चाहता हूँ, जैसे हमारे एक मित्र ने बोला था FLEET ANGLE को वीडियो में समझाएँ, तो मैं वीडियो की मैं उनका मांग के अनुसार से मैं एक छोटा प्रयास करते हुए उनको मैं बताना चाहता हूँ कि ड्रम WINDING में FLEET ANGLE के कितना होना चाहिए। तो ड्रम WINDING, जो ड्रम WINDING होता है उसमें कितना डिग्री का FLEET ANGLE हो जाए। देखिए ये पुली है, ये रोप है हमारा, ये ड्रम है, दो ड्रम है जो कनेक्टेड है पुली से। तो ये देखिए डेढ़ डिग्री के एंगल होता है, ये डेढ़ डिग्री से, ये देखिए पुली में लगा हुआ है, डेढ़ डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब इसका क्यों नहीं होना चाहिए, ये डेढ़ डिग्री रेगुलेशन नंबर अठहत्तर के अनुसार से डेढ़ डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर ये डेढ़ डिग्री से ज़्यादा होता है तो दोस्तों ये होने से क्या होता है, मैं अगला क्वेश्चन बनाया हूँ, ड्रम WINDING में FLEET ANGLE डेढ़ डिग्री से अधिक होने पर क्या-क्या हो सकता है। तो रोप WINDING और पुली के बीच में वियर और टीयर अधिक हो सकता है, जो कि बहुत ही एग्जाम से रिलेटेड। वियर टीयर का मतलब जैसे सपोज that मैं एग्जांपल बताना चाहता हूँ कि जैसे आप एक साइकिल, नॉर्मल साइकिल जो चलाते हैं, उस साइकिल में देखें जब चैन ढीला हो जाता है तो देखते होंगे कि उसका जो है खप जो बढ़ जाने के बाद में वो देखिएगा टूट जाता है चैन। उसी तरह वियर और टीयर मतलब टूट जाएगा, रोप जो है हमारा टूट सकता है और टूटने के साथ साथ बहुत सारा नुकसान होगा। जो व्यक्ति डोली में <coughs> नीचे की ओर जा रहे हैं तो उनका मौत भी हो सकता है, मृत्यु भी हो सकती है, चोट भी लग सकती है, बहुत ऐसे क्षति बहुत ज़्यादा हो सकता है। इसलिए इसमें ये एक निर्धारित किया गया है कि FLEET ANGLE में डेढ़ डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए। अब आप लोगों को ये डेढ़ डिग्री का मैं कोशिश किया हूँ बताने के लिए कि एक ए, और अगर बढ़िया हो सकता है, बेहतर हो सकता है दोस्तों FLEET ANGLE का डेफिनेशन, तो आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। और <clears throat> अगला जो है WINDING में, WINDING में लगे ड्रम पुली का डायमीटर कितना होना चाहिए। तो आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि 25 अक्टूबर 1955 से पहले जो इंस्टॉल किया गया था ड्रम वो वाइंडर में, वो उसमें आपका देखिए ड्रम पुली एवं या सिल्वेसेस का जो डायमीटर रोप होता था उसका डायमीटर अस्सी एटी टाइम्स से कम नहीं होना चाहिए था, एटी टाइम्स से कम नहीं होना, होना चाहिए। और अभी जो हम लोग इंस्टॉल किया जा रहा है इसमें जो पुली और सिल्वेस का डायमीटर रोप का डायमीटर से हंड्रेड टाइम, ये हंड्रेड टाइम्स से कम नहीं होगा, होनी चाहिए।
है ना, कम नहीं होनी चाहिए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो आप लोगों को तो कमेंट्स करें और लाइक करें, बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन, ऑल में जाकर नोटिफिकेशन को ऑल करें। Thank you दोस्तों, आप लोगों को मैं एक छोटा सा प्रयास कर रहा हूँ अच्छा कुछ देने के लिए ज्ञान, और ये मेरा प्रयास है, मुझे कुछ ऐसा ये नहीं है दोस्तों, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मेरी जो ज्ञान है, जो नॉलेज है, मैं आप लोगों तक पहुँचा सकूँ, और इससे बेहतर कुछ हो सकता है दोस्तों, तो कृपया करके आप लोग भी कुछ कमेंट्स में बताने का कष्ट करें। Thank you.